Hello friends, solar Charcha with Krishna में आपका स्वागत है। मैं krishna shrivastava. आज से हम एक नया सेशन चालू कर रहे हैं डिस्कशन का, off grid system डिजाइनिंग का। बहुत सारे रूरल एरिया ऐसे हैं अभी भी जहां इलेक्ट्रिफिकेशन नहीं है या पावर कट की प्रॉब्लम है, तो वहां ऑन ग्रिड सिस्टम तो सक्सेसफुल नहीं होता, लेकिन आप off grid system है या होम लाइफ सिस्टम है ये सजेस्ट कर सकते हैं, ड्रिंकिंग वाटर सिस्टम है, तो इसका भी अच्छा खासा बिजनेस किया जा सकता है। तो डिजाइनिंग हम कैसे करेंगे off grid system की, यही हम चालू करेंगे। रोज हम एक टॉपिक लेंगे इसका और उसे कवर करेंगे। अगर इसमें आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे डायरेक्ट कमेंट बॉक्स में या व्हाट्सएप पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए चर्चा की शुरुआत करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसमें हमने दो वीडियो ऑलरेडी जो पहले बन चुके थे अपने डिस्कशन के, वो मैंने ऐड कर दिए हैं, जिसमें एक तो है आपका type of off grid system, normal CC के साथ, सोलर एसएमयू के साथ, और आपका जो इनबिल्ट चार्ज कंट्रोलर का इन्वर्टर होता है उसके साथ। और एक और वीडियो जो किया है वो है आपका कंपोनेंट जो होते हैं off grid system में क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं। तो अब हम उन्हें फिर से नहीं कर रहे हैं वीडियो को, आप उन्हें सेक्शन में जाके इसके ऑफ ग्रिड के पॉडकास्ट जो लिस्ट है, प्लेलिस्ट, उसमें से आप उन्हें फाइंड कर सकते हैं। तो ये हमने देखा था एक्सटर्नल सीसी के साथ क्या होता है, फिर इनबिल्ट चार्ज कंट्रोलर का जो इन्वर्टर होता है उसके साथ कैसा होता है, और कंपोनेंट जो होते हैं off grid system के उस पर भी एक सेपरेट वीडियो हमने बनाया है। तो अब जो हम चालू करेंगे वो हम उसकी सीधे डिजाइनिंग पार्ट पे आ रहे हैं। तो डिजाइनिंग पार्ट में आज हम देखेंगे कि कितने प्रकार से हम off grid system को डिजाइन कर सकते हैं। ये दो प्रकार का हमारा सिस्टम है। off grid system को हम दो टाइप से डिजाइन कर सकते हैं। हम जितने भी डिजाइन करेंगे करेंगे ये दोनों प्रकार के सिस्टम पे, एक्सटर्नल चार्ज कंट्रोलर पे भी और इंटरनल पे भी, ठीक है, इनबिल्ट है जिसमें वो भी और जिसमें एक्सटर्नल है वो भी। तो दो प्रकार से हम इस सिस्टम को डिजाइन कर सकते हैं। एक हमारा कहलाता है लोड टू सप्लाई। इसका मतलब होता है कि हमारे पास जो भी लोड है, जो भी लोड हमको हमारे solar off grid system पे चलाना है, उसके अकॉर्डिंग कितना सोलर लगेगा। मान लीजिए आपसे कोई कस्टमर कहता है कि मेरे घर में चार एसी, दो पंखे, ये सारी चीजें मिला के आठ किलोवाट का लोड है, तो आठ किलोवाट के लोड को चलाने के लिए कितने किलोवाट सोलर लगेगा, इसकी जो डिजाइन होगी वो मेरी कहलाएगी लोड टू सप्लाई। ठीक है, मतलब राइट टू लेफ्ट, मेरे राइट हैंड से लेफ्ट की तरफ एरो जा रहा है, मतलब हाउस लोड से मॉड्यूल की तरफ, तो ये मेरा पैटर्न कहलाएगा लोड टू सप्लाई।
ठीक है। और जब मैं ऐसा कहता हूं कि एक 10 किलोवाट का ऑफ ग्रिड लगवाना है और मैं उस पर क्या-क्या चला सकता हूं, तो ये जो पैटर्न कहलाएगा ये मेरा कहलाएगा सप्लाई टू लोड। हमारे पास सप्लाई है, क्या है, 10 kilowatt system. Supply to load, उस 10 किलोवाट सिस्टम पे कितने किलोवाट लोड मैं चला सकता हूं, ये डिजाइन जब हम करेंगे तो ये मेरी कहलाएगी left to right. Left hand पे मॉड्यूल है, उससे राइट हैंड की तरफ एरो आप देखो जा रहा है, तो ये मेरा कहलाएगा लेफ्ट टू राइट डिजाइन। तो ये दो प्रकार की डिजाइन है जो हम करते हैं off grid system में। तो पहली डिजाइन हम देखते हैं लोड टू सप्लाई, मींस हमारे पास लोड रहेगा जिसके अकॉर्डिंग हमें कितने किलोवाट का पावर सप्लाई बनाना पड़ेगा सिस्टम, वो हम डिजाइन करेंगे। तो आप इसमें देख सकते हो क्योंकि ये लोड टू सप्लाई है, मतलब जो भी मेरी डिजाइन शुरू होगी वो लोड से शुरू होगी। कितना लोड है हम वो कैलकुलेट करेंगे। तो लोड में मेरा क्या-क्या आ जाएगा, पावर। पावर का मतलब क्या है, हम जितने अप्लायंसेस चला रहे हैं उन अप्लायंसेस को चलाने के लिए कितने वॉटेज या किलोवाट का इन्वर्टर रिक्वायर्ड होगा, वो मेरा पावर में आएगा, ठीक है। क्योंकि अगर मेरे पास 5 किलोवाट का लोड है, उसे चलाने के लिए कितने किलोवाट का इन्वर्टर मैं डिजाइन करूंगा, वो मेरा पावर में मैं कहूंगा कि अगर मेरे पास 5500 वीए का इन्वर्टर है तो मैं 5 किलोवाट का लोड चला सकता हूं, है ना। तो पावर हो गया जो मेरे लोड का टोटल होगा, जो मुझे चाहिए, जिसके ऊपर मैं इन्वर्टर डिजाइन करूंगा, तो ये मेरा हो गया पावर। फिर उस लोड को जो है मेरे पास पंखा हो या एसी हो, कितने घंटे चलाना है, तो वो हो जाएगा मेरा रनिंग आवर्स। फिर total required energy for backup, means अब मान लो मुझे 5 घंटे चलाना है, मेरा 100 वॉट का लोड है, 100 वॉट 5 घंटे चलाना है, इसका मतलब अगर मेरे पास 500 वॉट की एनर्जी होगी तब उसमें से मैं 100-100 किलो वॉट 5 बार लेके 5 घंटे तक मेरा 100 किलो वॉट का लोड चला सकता हूं। तो जब मैं लोड डिसाइड करूंगा तो उसमें मैं क्या निकालूंगा, मेरा पावर कितना है लोड का, रनिंग आवर्स कितने हैं और उसके लिए टोटल रिक्वायर्ड एनर्जी कितनी लगेगी। ये 4 पॉइंट है जो मुझे कैलकुलेट करना है लोड के लिए। फिर लोड के बाद मेरा आता है सेकेंड स्टेप, मेरा इन्वर्टर। लोड के ऊपर डिपेंड करेगा हमारा इन्वर्टर। तो इन्वर्टर में हम क्या देखेंगे, इन्वर्टर में हम दो चीजें देखेंगे। एक, कितना पावर था तो उसके लिए मुझे कितने वीए का इन्वर्टर लगेगा, ठीक है, वीए का हो या केवीए का हो, वो मेरे को डिसाइड करना है। और दूसरा एक इसमें पॉइंट कहलाएगा सिस्टम वोल्टेज, क्योंकि चूंकि ऑफ ग्रिड इन्वर्टर है, ऑफ ग्रिड इन्वर्टर हमारा बैटरी पे चलता है, ठीक है, बिना बैटरी नहीं चलेगा। तो सिस्टम वोल्टेज, सिस्टम वोल्टेज का मतलब है कितने वोल्ट की बैटरी इस इन्वर्टर में लगाना कंपलसरी है, तब मेरा इन्वर्टर प्रॉपर वर्क करेगा। तो एक मान लीजिए तीन किलोवाट का इन्वर्टर है तो वो तीन किलोवाट का इन्वर्टर आपका 24 वोल्ट में भी अवेलेबल है, 36 वोल्ट में भी अवेलेबल है और 48 वोल्ट में भी अवेलेबल है मार्केट में। तो डिजाइन करते समय हमें ये भी देखना जरूरी है कि किस वोल्टेज रेंज का इन्वर्टर लेना हमारे लिए ज़्यादा सुटेबल है, इकोनॉमिकल भी और रिलायबिलिटी के हिसाब से भी, ठीक है। तो ये हम इन्वर्टर में दो चीजें देखेंगे। इन्वर्टर के बाद आती है मेरी बैटरी। अब बैटरी किस चीज पे डिपेंड करेगी, तो आप इधर देखो नीचे लिखा है बैटरी में मैं क्या-क्या कैलकुलेट करूंगा। Total battery bank for required energy, जो हमारा लोड में रिक्वायर्ड एनर्जी निकलेगा, पाँच किलोवाट की चाहिए या दस यूनिट की चाहिए या बीस यूनिट की चाहिए, ठीक है, तो वो टोटल बैकअप बैंक निकालेंगे हम। फिर उसके बाद number of battery in series में निकालेंगे। क्यों? क्योंकि बैटरी दो वोल्ट में अवेलेबल है, छह वोल्ट में है, बारह वोल्ट में है, तो मेरा जो सिस्टम वोल्टेज है उस वोल्टेज को बनाने के लिए कितनी बैटरी मुझे सीरीज में लगाना होगी, ये भी हमें कैलकुलेट करना होगा। फिर दूसरा आता है number of battery in parallel. मान लीजिए आपको दस या बारह घंटे ज़्यादा लोड को चलाने के लिए बैकअप चाहिए और मार्केट में सिर्फ 200 एएच की बैटरी है, जबकि आपको 400 एएच की जरूरत है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, 200-200 की दो बैटरी को पैरेलल करना पड़ेगा। जब हम पैरेलल करेंगे उन्हें तब मेरा वो टोटल 400 एएच होगा। तो number of battery in parallel भी मुझे कैलकुलेट करना पड़ेगी। तो लोड, लोड के बाद आया मेरा इन्वर्टर, इन्वर्टर के बाद मेरी बैटरी। अब बैटरी के अकॉर्डिंग ही मैं चार्ज कंट्रोलर डिसाइड करूंगा। अगर मेरी बैटरी का वोल्टेज 36 वोल्ट है तो जो मैं चार्ज कंट्रोलर लगाऊंगा वो मैं 36 वोल्ट का उपयोग करूंगा, क्योंकि ना आप 48 वोल्ट का लगा सकते हैं ना आप 24 वोल्ट का लगा सकते हैं। जितना आपका सिस्टम वोल्टेज होगा उसके अकॉर्डिंग ही आपको चार्ज कंट्रोलर डिसाइड करना पड़ेगा, एक चीज। दूसरा, बैटरी चार्ज करने के लिए मैं सोलर का उपयोग कर रहा हूं, तो मेरे सोलर पैनल का या जो मैंने सोलर प्लांट ऊपर लगाया है उसका जो टोटल करंट होगा वो भी मुझे चार्ज कंट्रोलर को जब मैं सेलेक्ट करूंगा तो मुझे देखना जरूरी है। मान लीजिए आपने चार्ज कंट्रोलर 10 एम्पियर का ले लिया और आप उसमें सोलर जो लगा रहे हैं वो 25 एम्पियर का लगा रहे हैं, तो इससे क्या होगा, हमारा जो चार्ज कंट्रोलर है वो खराब हो जाएगा। तो चार्ज कंट्रोलर जब आप सेलेक्ट करोगे तो उसमें मैं वोल्टेज देखूंगा, सिस्टम वोल्टेज या बैटरी वोल्टेज, और दूसरा करंट रेटिंग देखूंगा, मेरा जो सोलर प्लांट बन रहा है उसकी टोटल करंट आउटपुट करंट कितना है। तो चार्ज कंट्रोलर में ये दो पॉइंट हमें देखना है। फिर मेरा आता है सोलर लास्ट में।
तो सोलर क्या है? मैंने जितना भी बड़ा बैटरी बैंक बनाया है या जो चीज मैं डे टाइम में सोलर के रहने पे डायरेक्ट सोलर पे चलाना चाहता हूं, तो इनको टोटल चलाने के लिए बैटरी को चार्ज करना प्लस मेरे लोड को चलाना, इसके लिए कितना सोलर लगेगा मुझे ये कैलकुलेट करना पड़ेगा। मान लीजिए मेरी बैटरी को पांच यूनिट है और मैं लोड चलाना चाहता हूं साथ में दो यूनिट, तो मुझे सात यूनिट की जरूरत है एट द टाइम, है ना। तो अब उस सात यूनिट के लिए ऐसा तो है नहीं कि मैं सिर्फ एक यूनिट का सोलर लगा दूं, मुझे सात से ज्यादा ही सोलर करना पड़ेगा। तो ये सारी चीजें हम कैलकुलेट करेंगे। यही है मेन डिजाइनिंग ऑफ ग्रिड की, बहुत टिपिकल चीज होती है। इसलिए आप देखोगे कि अगर सौ सोलर का वर्क करने वाले हैं वेंडर, तो उनमें से पांच या सात ही होंगे जो ऑफ ग्रिड में डीलिंग करते हैं, बाकी सभी ऑन ग्रिड में करते हैं। क्योंकि ऑफ ग्रिड लगाना आसान है, अगर प्रॉपर कैलकुलेशन नहीं है तो इसमें आपको बहुत ज्यादा सर्विस, मेंटेनेंस, फॉल्ट, कंप्लेंट आएंगी, ठीक है। सोलर में मैं क्या-क्या कैलकुलेट करूंगा? टोटल रिक्वायर्ड सोलर पावर, फिर daily average available solar energy, ठीक है, डेली मुझे कितनी मिलेगी। ऐसा नहीं है कि आपने आज गर्मी के मौसम के हिसाब से पांच यूनिट का डिजाइन कर दिया, बारिश या ठंड आई तो सिर्फ एक ही यूनिट मिल रहा है तो आपका सिस्टम फेल हो जाएगा, चलेगा ही नहीं। क्योंकि ऑफ ग्रिड वहीं लगाते हैं जहां दूसरा इलेक्ट्रिसिटी का ऑप्शन अवेलेबल नहीं होता, या होता है तो बहुत कम समय के लिए होता है, ठीक है। तो मेरे दो पॉइंट हो गए, total required solar power, daily average available solar energy, फिर आएगा टोटल नंबर ऑफ मॉड्यूल, ठीक है। क्योंकि मान लो आपको दो किलोवाट सोलर की जरूरत है तो दो किलोवाट का पैनल तो अभी है नहीं बाजार में, आपको 300 वाट का लेना पड़ेगा, 250 वाट का लेना पड़ेगा, 550 वाट का लेना पड़ेगा। तो कितने पैनल हम लगाएंगे तो हमारा जो सिस्टम वोल्टेज है या मेरा सीरीज वोल्टेज है, है ना, स्ट्रिंग वोल्टेज, इसके इक्वल बन जाए। ऐसा नहीं है कि मैंने पांच पैनल सेलेक्ट कर लिए और मैं जो स्ट्रिंग बना सकता हूँ सिर्फ दो दो पैनल की बना सकता हूँ, तो दो दो की दो स्ट्रिंग बन गई, एक पैनल मेरा खाली रह जाएगा। अब या तो मैं छह करूं पैनल या चार करूं पैनल, तो ये चीज भी बहुत जरूरी है हमें ध्यान में रखना। लास्ट पॉइंट आता है मेरा नंबर ऑफ स्ट्रिंग, कितनी स्ट्रिंग मैं बना रहा हूं, क्योंकि मैंने अभी देखा ना हमने चार्ज कंट्रोलर हम करंट के अकॉर्डिंग लेते हैं, तो अब जब मैं स्ट्रिंग बना रहा हूं तो मान लीजिए तीन स्ट्रिंग बना दिया, एक स्ट्रिंग का पांच एम्पियर करंट है, तीन स्ट्रिंग पैरेलल होगी तो कितना हो जाएगा, पंद्रह एम्पियर करंट हो जाएगा। कंट्रोल अगर आपका दस एम्पियर का है तो ये आपको नुकसान हो जाएगा चार्ज कंट्रोलर का। तो स्ट्रिंग हम कितनी बना रहे हैं, स्ट्रिंग में जो वोल्टेज हमने लगाए हैं, वोल्टेज है स्ट्रिंग का वो कितने मॉड्यूल का है, तो ये सारी चीज हम डिजाइन करना सीखेंगे। रोज वीडियो में एक एक स्टेप हम करेंगे, बहुत स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे धीमे से, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत आप टिपिकल कह लीजिए या कठिन कह लीजिए, है तो कठिन off grid system, क्योंकि एक भी आपने देखिए आप load, inverter, battery, charge controller, solar, इसमें स्ट्रक्चर, वायरिंग, एमसीबी, फ्यूज, इन सब की बात मैं नहीं कर रहा हूं अभी, वो तो सेकेंडरी चीज है। मेन जो कैलकुलेशन है वो इन चीजों की है, तो बहुत बारीक है। एक भी अगर आपने गलत किया, आपने इन्वर्टर गलत निकाल दिया तो आपकी बैटरी, चार्ज कंट्रोलर, सोलर गलत हो जाएगी कैलकुलेशन। आपने लोड कैलकुलेशन गलत किया तो बाकी चार कंपोनेंट आपकी गलत हो जाएंगे, सिस्टम फेल हो जाएगा। तो हम ये रोज पढ़ेंगे। अगर आपको इसमें कोई भी क्वेरी है, डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। और भी अगर जैसे आप ऑफ ग्रिड में काम करते हैं और आपका कोई सिस्टम है जो आप डिजाइन कर रहे हैं तो वो भी आप मुझे भेज सकते हैं, अपन उसी का लाइव एग्जांपल लेके सीख लेंगे इसे। बहुत मजा आने वाला है off grid system की डिजाइन में, तो बने रहिए हमारे साथ solar charcha with krishna में। आज के डिस्कशन में, आज की चर्चा में सिर्फ इतना ही। फिर मिलेंगे हम इसके अगले स्टेप के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।